हाई फ्रेंड फर्स्ट अब आल सोरी टू यू आल बहुत दिन के बाद मैं आप आया हूँ फ्रेंड ये होता है कि बहुत बिजी स्युडियूल हो जाती है तो टाइम नहीं दे पा रहा हूँ इसके लिए फीर से सोरी और आज मैं बहुत एक्साइटेड भी हूँ और बहुत खुश भी हूँ कि मैं अपना एक बहुत ड्रीम प्रोजेक्ट था उसको मैं पूरा करने जा रहा हूँ तो फ्रेंड हम लोग ज़्यादा टाइम का बरवाद नहीं करेंगे येस फ्रेंड मैं सोलर प्लेट लगवाने जा रहा हूँ तो भाई इसमें खुशी की कौन सी बात है अरे भाई साब खुशी की बात है क्योंकि एक तो मैं इसमें आपका ओन ग्रीड प्रोजेक्ट लगाने जा रहा हूँ जिससे मैं अगर ज्यादा अगर यूनिट प्रोडक्शन होगा मेरा इलेक्टिसिटी का तो मैं कंट्रिब्यूट करूँगा गूर्मेंट को और यह एक इको फ्रेंडली है तो मेरा जो एड़वाइस है कि हर लोगों को इसके बार बें पॉजेटिव थिंकिंग रखना चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि जिनके पास अगर रूफटॉफ है और छट पर अच्छा खासा जगा है तो उसका इटलाइज करें और सोलर प्लेट अपने कैपेसिटी के नुसार अपने कंजम्शन के नुसार जरूर लगवाए तो फीर से मैं बोलता हूँ मैं बहुत एकसाइटेड हूँ और खास करके आप इमेजिन नहीं कर सकते हो कि जब मैं अफलोट करवा रहा था सोलर प्लेट को जब कितनी खूसी हो रहे थी तो फ्रेंट चलिए इसके बारा में हम लोग और स्टेड़ भाई स्टेड़ वीडियो बनाते रहेंगे जिसमें बताएँगे कि कैसे सोलर प्लेट का सेलेक्शन करना चाहिए खास करके पटना के मैं बात कर रहा हूं कितना मैंने कfryरी किया कितने जग़ा मैंने पूछा कौन-कौन से जग़ा मैंने अपरोच किया फिर वात में डिशाइड किया कि कौन सा सोलर प्लेट लूँ मैं सारा चीज बताऊंगा अगर आप चाहेंगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और मैं आगे दो-तिन वीडियो बनाऊंगा इस सोलर प्लेट पे और आप से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कुछ भी जनकारी हासि प्लेट के बारे में तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर छोड़िये ताकि आपके एक क्वेस्टन से लोगों को अवेर्निस मिलती है लोग जानते हैं उस चीज़ को लेकिन पूछना नहीं चाहते हैं चाहें दूसरे से सेर्व नहीं करना चाहते हैं और एक मीत है कि जारे यार सोलर प्लेट लगाने से कुछ नहीं होगा यार मैं बताओंगा जब मैं फूल सेटप मेरा हो जाएगा उसके बाद मैं एक महिने के बाद आपको अपना जो बिजली भी ले जो इलेक्ट्रिसीटी भी ले उसका मैं जो यूनिट कंजम्शन और प्रोडक्शन होग उस सबें पता चलेगा कि इलेक्ट्रिसीटी को बचाने के लिए सोलर पेनल लगाना कितना ज़रूरी है और खास करके ये इनवायमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए भी ज़रूरी है क्योंकि जितना हमलों का एडिक्शन हो गया है जितना हमलों का डिपेंडेंसी हो गया ह electricity पे उसके मुताबिक कहीं नहीं कहीं तो production हो रहा है और वो हमारे environment को भी effect कर रहा है उस production में तो हम लोग क्यों नहीं जो free energy है solar energy है उसको utilize करें और अपने rooftop पे लगाए और कम से कम थोरा सा तो contribute करें जो यह environment है उसको protect करने में थोरा सा तो contribute करें इसमें दो benefit है एक environment का protection हो गया दूसरा आपका थोरा monetary support भी हो जाता है तो चलिए मैं ज्यादा पकवास नहीं करता हुआ मैं अपने खुशी को share करता हूँ कि जिसमें upload हो रहा था मैं कितना खुश हो रहा था और friend मैं stage by stage इसका वीडियो बनाता रहूंगा अगर आप demand किये तो और मैं एक एक चीज को बार तो friend इस moment को देखने के लिए मैं मतलब बहुत बेसबरी सिंतिजार कर रहा था और बाई साब जैसे यह पैनल ओफ लोड हो रहा था मुझे मैं express नहीं कर पर हूँ कि मैं कितना खुश था और यहाँ पर मैं 6 किलोवाट का पैनल लगवाने जा रहा हूँ जिसके लिए मुझे 12 प्लेट लगवाने पर हैं और मैं एक एक प्लेट का description बाद में बताऊंगा next वीडियो में बताऊंगा कितना wattage का प्लेट है और कितना कैसे क्या calculation करना है तो बाई साब है भी बहुत मतलब बहुत ही supportive बंदा थे यार जो भी इन्होंने जिनको भेजा और देखिए हम लोग कौन सा लगाने जा रहे हैं विक्रम सोलर येस फ्रेंड आप तो जान गए होंगे कि हम लोग कौन सा सोलर प्लेट लगाने जा रहे हैं और क्यू हम इसका चैयन किये हम लोग सब कुछ बताएंगे और आगे देखिए उन्होंने सारा चीज़ एक साथ बेज दिया यहाँ पर उसके जितने भी अस्टेंड है उसका सारा हमारे पास पोल आ चुका है हलाकि जो सोलर पैनल लगाने जा रहे हैं उन्होंने अडवाइस किया कि आप बिना पेंट का भी रख सकते हो लेकिन यह एक लाइफ टाइम इंवेस्टमेंट है तो इसको मैंने सोचा कि इसको अच्छ से से भी देखो और आगे मैं बताऊंगा एक वाइफेसियल प्लेट भी होता है तो यह तो मेरा वन साइड़ प्लेट है और मैंने इसका क्यों सेलेक्शन किया उसका भी मैं बाद में डिसकस करूंगा तो चलिए देखे वन टू त्री फोर फाइव सिक्स वाव टोटल 12 प्ल पहले चेरी पेंट सेलेक्ट किया था बाहर के लिए लेकिन पेंट दुकान वाले ने मुझे एडवाइज दिया कि आप बाहर का एलमूनियम कोटिंग का जो पेंट आता है वो लगाईए यह थिनर हो गया और सारा चीज एक एक चीज मैं बारेकी से बताऊंगा आपको यहा इस पे थोड़ा सा हम लोग टाइम देंगे इसको सुखने के लिए और दिखे यहां पर यह जो हमारे पेंटर है इसको अच्छे तरीके से पेंट कर रहे हैं और चुकि यह अभी थोड़ा सा कॉटेन कपरा का यूज इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ब्रस से कर रहे हैं तो वो जो होता है प्राइमर का ड्रॉप और बार बार गीर जा रहा है क्योंकि उसमें बीच में गैप है इसलिए तो एक कपरा का यूज करके पेंट कर रहे थे और यह तो मैंने पहले ही दिखा दिया था कि यह इन्वर्टर है हमारा और यहां पर कंपाउंड है अर्थिंग कंपा और देखे मैं इसी चीज का बोल रहा था कि यहां पर देखे एक कपरा का यूज करके अभी ब्रस नहीं यूज कर रहे हैं चुकि इसमें बीच में जो गैप है जो होल है उससे ड्रॉप लेट गीर जा रहा है नीचे जमीन पर जिसके कारण अभी कॉटन कपरा से इसको प्र कारी देंगे और निश्ट वीडियो में और बारीकी से चर्चा करेंगे जिसमें हम लोग कोस्ट के बारे में देखेंगे कितना कोस्ट परता है कौन सा कंपनी का सेलेक्शन करना चाहिए और कौन सा प्लेट लगाना चाहिए तो चलिए हम लोग तब तक इंतजार करते हैं त